महराच में सरकार को लिकर कमसान जारी एंसिपी कॉंग्रिस की बीच फसी श्युप सेना मुंबई में आश्राम चार बजे एंसिपी और कॉंग्रिस की बीच होगी बैटक एंसिपी को मिल सकता है कॉंग्रिस का समर्थन पत्र तीन बजे मुंबई पहुँचेंगे सभी कॉंग्रिस बिधायक NCP ने कॉंग्रिस पर पोड़ा ठीक रहा NCP नेता अजित पवार का बयान हमारे तरफ नहीं हुई कोई देरी कॉंग्रिस की तरफ से नहीं मिली कोई लेटर अजित ने ये भी सपर्च किया कि हमारी तरफ से कोई देरी नहीं हुई है हम कॉंग्रिस से बात करेंगे और राजपाल से जादा वक्त मांगने की कोशश करेंगे अजित पवार ने कहा कि हमने सोंबार को पूरा दिन कॉंग्रिस की समर्तन पत्र का अंतजार किया क्योंकि कॉंग्रिस के बिना हमारे समर्तन का कोई मतलब नहीं है अजित पवार ने ये भी कहा कि इस थाई सरकार देने के लिए कॉंग्रिस को आना चाहिए शुवसेना सांसा दर्विन सावंत के किंद्र भारी उध्योग और सारवचनी कुद्धम मंतरी के रूप में पद छोड़ने के एक दिन बाद राश्टपती रामनात कोवंत ने मंगलवार को उनका इस्तिफा स्विकार कर लिया है और कैबनेट मंतरी प्रकास जावडिकर को मंतराले का अंतरिक्त प्रभार सौब दिया है लोचपा की रास्ट अध्यक्ष चिराग पासवान ने महरास्ट में बीज़पिय और शिवसेना की बीच जारी तनातानी पर कहा कि ये गजबंदन पहले पुराना है हम भी NDA का हिस्सा है अगर ये गजबंदन तूटता है तो दुख होगा जारकंड विदान सबाशनाओ को लेकर लाशपा की रास्टी अध्यक चिराग पासवान का बयान लोचपा अपने संगचन के दम पर जारकंड में अकेले चुनाओ लड़ेगी साथ ही उन्होंने कहा कि इसका कोई भी प्रभाव विहार और केंद्र की गजबंदन पर नहीं पढ़ने वाला है गुरुनानक देव की 550 वे जहनती पर सियम्योगी आदितनाथ ने संबोधित किया ज़ौरान सबसे पहले उन्होंने सभी को प्रकाशपर्व की बढ़ाई दी उसके बाद उन्होंने कहा कि ननकाना सहब भी हम जल्दी जाएंगे सियम्योगी आदितनाथ से 15 सिया सुने मुसिलमे धर्मगुरियों ने मुलाकात की इन धर्मगुरू में भी मुहमद हमिदूल हसन, मुहमद सल्मान हुसैन नदवी, परिदूल हसन, यूसुफ हुसैनी शामिल थे लगबग एक घंडे तक ये मुलाकात चली है, धर्मगुरू ने आयुध्या पैसले का स्वागत किया है और यूपी सरकार की कानून विवस्था पर बधाई दी है मरास्ट में किसके सरकार बनेगी, ये तो कुछ घंटों में साफ हो जाएगा, लेकिन इस बीच निताओं के बयान आने जारी हो चुके है मरास्ट के सियासी ड्रामे पर AIMI चीफ असुदिन ओविसी ने कहा कि ये खेल हो रहा है ओविसी ने ये भी साफ कर दिया कि वो किसी भी आसे गटवन्दन को समर्तन नहीं देंगे जिसमें BGP और शिफसेना शामल होंगे योगी सरकार ने 69 लोगों की बढ़ाई सुरक्षा, सुरेश राना, संगीत सोम की सुरक्षा में जाफा किया गया है जफर फारुक्की की भी बढ़ाई गई है सुरक्षा, नरेश अगरवाल को वाई प्लस रेनी की सुरक्षा और वहीं संगीत सोम को जट प्लस की सुरक्षा दी गई है जफर में विदान सबाद चुनावपुर्व भारती चंतापाची और आजसु के बीस दरार साफ पड़ती दिख रही है और जफर कंड स्टुनेंट्स यूनियन ने अपने 12 उमिद्वारों की लिस्ट जारी कर दी है इस दिस में आजसु ने अपने तीन उमिद्वार बीज़पी के खिलाब उतारे है सुदेश महतो के नित्वत वाली आजसु ने जारकंट बीज़पी अधरक्ष लक्षबन गिलवा के खिलाब भी अपने उमिद्वार की नाव का अलान कर दिया है पुर्वप्रधानमंत्री राजिव गांधी की हत्या में दोशे करार एजी पिरारिवलन को आज मगलवार को पैरोल मिल गई है कोट ने उसे 12 नवबर से लेकर 13 दसंबर तक यानी 30 दिन की पैरोल दी है कोट ने AG पेरारिवलन को पुलिस एकस कोट देने का भी आदेश दिया है साथी कोट की ओर से AG पेरारिवलन को कृष्णागिरी में अपनी भटीजी की शादी और अस्पताल में अपने पिता की सरजरी में शावल होने का आदेश दिया महरास्ट बदान सबा में किसी भी पाची को बहुवत नहीं मिलने पर उपजे हालात के बाद सरकार बनाने के लिए NTS से शुवसीना के अलग होने पर चर्चा शुरू हो गई है महरास्ट में शुवसीना के NTS से अलग होने के संबंद में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि वो जाने भाई इसमें हमको क्या लेना देना बियार के बित्या में CM नितिश कुमार सौगात देने पहुँचे लेकिन इस दौने में वो मंच पर ही भड़क गए कारिक्रम में पहुँची आम जनता ने जब विरोध करना शुरू किया तो CM नितिश कुमार को ये बरदास नहीं हुआ उन्होंने GM को आदेश दिया कि विरोध कर रहें लोगों का फोटो घीचे और उनके खिलाब कम से कम एक मुकदमा तो जरूर करे नितिश कुमार का ये वीडियो अब शोशल मीडिया पर लोग जम कर देख रहे हैं दिली अन्सियार की हवा अज भी बेहत खराब बनी हुई है दिली अन्सियार को सुबह स्मोग की चादर नहीं अपने आगोश में ले लिया कई लाकों में येर क्वेंटलिटी इंडेक्स 700 के पार पहुँच गया हवा की क्वालिटी का सबसे बुरा हाल दिली से सटेश शेहरों में भी देखने को मिला नौजास सेक्टर 62 में SQI 714 और गाजियबाद के वसुद्रा में 666 रिकॉर्ड भी देखा गया जो सबसे खतरनाक स्थर पर लगतार बना हुआ है गुरुनारक देव का 550 पर प्रकाश परव आज दूमदाम से भारत समेट पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है इस बेहत खास मौके पर गुरुद्वारों को विशेश रूप से सजाया गया है वहीं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और राश्च्पती रामनात कोविन ने देशवासियों को बढ़ाई दी है देशवर में आज गुरु नानक देव जी की 550 वे जहनती मनाय जारी है इस खास मौके पर गुरुद्वारे में लोग दर्शन कर रहे है वितमंत्री निर्मला सितरमन आज गुरुद्वारे में दर्शन करने पहुंची दिली की प्रसिद बंगला साहिब गुरुद्वारे में जाकर निर्मला सितरमन ने माथ हटेका है मौके मंत्री पुपेश पगेल ने आज सुभर रायपूर के महादेव घाट पर कार्तिक पुर्णिमा का स्नान किया साथी प्रदेश वासियों की सुख समरिद्धी की कामना की है पुपेश पगेल ने राजधानी रायपूर के महादेव घाट पहुंच कर खारुन नदी में कार्तिक पुर्णिमा स्नान किया इसके बाद उन्होंने एतिहासिक हटेक केश्वर महादेव मंदिर में महादेव का जलाव शेक कर पूचा अरशना की और प्रदेश के विकास के लिए प्राथना भी की है मुख्यमंत्री परंपरागत गंगा आर्ती कारेक्रम में सम्मेलित हुए और दीपतान भी किया कार्तिक पुर्णिमा के इसनान पर हरिद्वार में उम्रे सर्द्वालू का सहलाव शदालू लगा रहन गंगा नडी में आस्था की जुपकी माना चाता है कि आज के दिन गंगा स्नान करने से मनोकाव नाइब पूरी होती है भगवन राम की नगरी आयोध्या में कार्तिक पुर्णिमा की धूम देखने को मिल रही है कार्तिक स्नान के लिए सर्यू नदी पर लगतार भक्तों का तांदा लगा हुआ है सुरक्षा के वेश धालों ने लगाई है पावन नदी सर्यों में डुपकी सर्यों मा की फूल बंगले की जाकी सजाकर विशेश महारति का भी आयोजन किया गया है कार्तिक पुर्णिमा पर यूपी के हापुड में स्थित गण मुक्तेश्वर के ब्रज घाट पर सुबस नहीं लोगों का आना जारी है कई राजियों में आये महिला बच्चों समेट 35 लाग से भी जादा भक्तों ने मोक्ष दाइनी गंगा में आस्था की टुपकी लगाई अतियासिक पौरानिक कार्तिक पुर्णिमा के मेले में आये लोगों ने अपने परिजनों की आत्मा की शांती के लिए हर-हर गंगे के जैकारे के बीच दीबदान किये ब्रजगाट में चल रहे शहरी मेले में पहुचे लाखो शद्धवालों ने गंगा नदी में दीदांग की परमपरा को निभाई है वहीं पुरी देशपर के साथ कासगंज जिले में भी कार्टिक पुणिमा का पर्व परमपरागत तरीके से मनाया गया लाखो श्रद्धालों ने गंगा घाट पर आस्था की जुपकी लगा कर पुन्य लाब मागा है इस दोरान हर हर गंगे के जैकारे से गंगा घाट बूल उठे आज कार्टिक पुर्णिबा का परवपूरी भविता के साथ मनाया जा रहा है इस मौके पर राजधानी के अलग-अलग घाटों पर आस्था का सैलाब दिखाई दिया कार्टिक पुर्णिबा पर श्रधालों ने आस्था की जुपके लगाई हाथसा हो गया कार्टिक पुर्णिबा पर नहाने गई दो युवतियों की मौत हो गई जबकि बचाने गए एक श्रक्स की भी डूब कर मौत हो गई है नवादा जिले के को आलकोल के सुर्य मंदिर तालाप में यह हाथसा हुआ गोंजा में आर्नाइन टीवी की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है गोंजा शेहर की आधी से ज़ादा आबादी को डेंगू ने अपनी चपेट में ले लिया आर्नाइन टीवी ने यह खबर प्रमुकता से दिखाई थी खबर चलने के बाद स्वास विभाग और नगर पालिका प्रशासन की नीद खुली है श्रास्ति नगर महलने में स्वास्त कर्मी पहुचकर लोगों को दवाया बाट रहे है साजापूर में मंगलबार सुबह करीब साड़े दस बचे डिरलमिंट हो गया पुरादाबाद की और से कार लोट करके आ रही मालकाडी के चक्के अल्टिया पाटक पर पट्री से उतर गई ट्रेन कुछ दूर खिस्ती हुई चली गई तेज आवाद सुनकर आसपास के गाउं के लोग भाग कर मौके पर पहुचे हलाकि इसे कोई जानहानी का खत्रा नहीं पहुचा है युपी के गुणा शेहर की अबोहबा को लगा प्रदूशन का ग्रहन एंजटी के आदेशों का हो रहा है खुला उलंगन नगरपालिका जल्वा रही है लाखो टन कच्रा वायू प्रदूशन से परशान शहर की पाच लाखा बादी वायू प्रदूशन से शहरवासियों का सास लेना दूपर हो गया है शिकायत के बाद भी सूद नहीं ले रहे हैं प्रशासन गया शहर में इन दिनों अपराधियों का बोल बाला नज़र आ रहा है मानपूर के मुनियाद गंश्थानाच शेत्र में सामने आया है अपराधियों ने दीन दहाडे मामले के ठोक विकरिता की दुकान पर छे गोलिया उसके उपर चला दी सदार्थनगर जनपत में स्थित नौगर रेलवे स्टेशन अब सिधार्थनगर के नाम से जाना जाएगा जिले की स्थापना के बाद से यही नौगर रेलवे स्टेशन का नाम बदलने की मांग की जा रही थी प्रदेश शरकार त्वारा नाम बदलने को लेकर भीज़े गए प्रस्ताव पर भारत सरकार ने अपनी सहमती जताते हुए नाम बदल कर भीजने को कहा है जम्मू कश्मीर के पहलगा में प्रयाचक बर्बारी का लुफ्त उठाते नज़र आए यहाँ पर हर तरफ बर्ब की चादर बिच्छी नज़र आ रही है बच्चे और बड़े सब बर्बारी का लुफ्त उठाते नज़र आ रहे है जम्मू और कश्मीर के पहलगा में सीजन की पहली बर्बारी देखने को मिली जहाँ बड़ी संख्या में लोग चा रहे है औरिशा की मयूरभज जले के करजिया वन रेंज में जंगली हाथियों के जुंड का तांडव देखने को मिला हाथियों के जुंड ने धान की पसलों को नस्ट कर दिया तस्वीरों में हाथी अपने मस्ती में दोड़ती दिखाए दे रहे हैं हाथियों के जुंड को देखने के लिए लाखों लोगों की भीड भी चुट गई जमुकश्मीर के गांदरबल जिलेक के गुंज अलाके में सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुटबेड में एक आतंकी ने मार गिरा है वहीं समचार एजंसी पीटी आई के अनुसार एक सुरक्षा बल खायल हो गया है प्रधानमंत्री नरेंटर मोदी चटी बार 11 ब्रिक सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए आज ब्राजिल रवाना होंगे पीम वहां 13 और 14 नॉबर को आज़ित सम्मेलन में भाग लेंगे इस बार समिट की थीम उन्नत भविस्टी के लिए आर्थिक ब्रिदी है प्रधानमंत्री कारले ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी बेली बार ब्रिक सम्मेलन में हिस्सा लेने 2014 में ब्राजिल के शहर फोर्ट लेजा गय थे मेंगाई की मार शील रहे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में टमाटर की कीमत आसमान छू रही है पाकिस्तान में टमाटर की कीमत अब 160 रुपे तक बढ़कर 320 रुपे प्रती किलो पर बहुच गई है वही हाला कि अब टमाटर 140 से 170 रुपे के भाव पर बिख रहे है टमाटर की कीमत बेतहाश्वा बढ़ाने पर जहां लोगों को काफी परिशारियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं ग्रहनिया रसोय में टमाटर के विकल पर विचार कर रही है पाकिस्तान की पुर्वप्रदार मंत्री नवाज शरीफ की पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कहना है कि विदेश जाकर इलाज करवाने में हो रही देरी के कारण उनका स्वास्त खत्रे में आ गया है शरीफ का नाम तो नो फ्लाइं लिस्ट में शुमार है जिसकी वज़ा से वो विदेश यात्रा नहीं कर पा रहे है उन्हें इस लिस्ट में अपना नाम हटने का अंपजार है नवाज शरीफ को पहले ही टॉक्टर से लाज के लिए ब्रिटेन जाने की सला दे चुके हैं लेकिन लो फ्लाइंग लिस्ट में नाम होने की वज़ा से वो देश से बाहर नहीं जा सकते अमेरिका ने संयुक्त राष्ट में दलाई लामा का मुद्दा उठाने की योशना बनाई है चीन ने इस पर कड़ी आपत्ती जताते हुए अमेरिका से उसके आंतरिक मामले में दखलना देने की अपील की है चीन का कहना है कि अगले दलाई लामा के चैन में उसका रोल एहम है ना कि किसी अन्य देश का संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में चीन का वीटो पावर है इसे इस्तमाल हुए वो दलाई लामा पर लाए गए किसे भी प्रस्ताव को गिरा सकता है इसके बावजूद अमेरिका का कहना है कि दलाई लामा के मुद्धे पर अनि देशों को संयुक्त राष्ट में आवास उठानी चाहिए सहयुकत राष्ट में अमेरिका की राज़दूर रही निकी हीली ने रास्टपती डोनाल ट्रम्प को लेकर अपनी किताब में कई खुलासे किये है हेली ने बताया कि किस तरह वाइट हाउस में ट्रम के सहयोगी मंत्रियों ने ही राश्पती ट्रम को देश विदेश से जोड़े मामलों पर नजर अंदास किया गया था हेली ने किताब With All Due Respect में खुलासा किया कि पुर्व विदेश मंत्री रेस्क चलरसन और वाइट हाउस में चीफ आफ स्टाफ रहे जॉन कैली ने उनसे कुछ बुद्दों पर ट्रम को अंसुना करने के लिए भी कहा था अमेरिका के शिकागो में भीशन बरबारी और तेज़वा की बीच बरफीले तुफान जैसे हालाद बन चुके हैं वहीं बरबारी की वज़ा से शिकागो से चलने वाली 1200 से जादा फ्लाइट को रद कर दिया गया अमेरिका के मौसम विभाग के वताविक शिकागों के उत्तर और मध इलाके में भारी बर्बारी हुई है इस छेत्र में 3-6 इंच बर्प बिची हुई है अस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स प्रांट में जंगलों में लगी आग की वज़ा से काफी नुकसान हो रहा है वही वीशन आग की वज़ा से पूरे प्रांट में अमर्जन्सी लगा दी गई है वही आग पर काबू पाने के लिए 1000 से ज़ादा दमकल कर्वियों को जंगलों में भीज दिया गया है आग का खत्रा ऑस्ट्रेलिया की राजदानी सिचनी पर भी मंडरा रहा है जिसको देखते वे हलिकॉप्टर के जरिये शहर के हालातों पर नज़र रखी जारी है अस्ट्रेलियन नियोज एजन्सियों के मताविक अब तक आग की वज़ा से तीन लोगों की मौत हो चुकी है और 150 से ज़ादा घर जल चुके है राम रखवन की ठ्रीलर फिल्म अनदून जापान में 15 नौमबर को रिलीज की जाएगी इस फिल्म में बेहतरिन आक्टिंग के लिए अश्मान खुराना रास्ट पुरसकार जीचुके है भारत में ये फिल्म इस साल की शुरुवात में रिलीज होंगी और इसकी तारीफ चीन, कोरिया, रूस और काज़कस्तान सहीत दुनिया के कई हिस्सों में हुई है पिछले साल ऑक्टूबर में इस फिल्म ने 95.6 करोड रुपए की कबाई की थी मशूर सिंगर लता मगेशकर की तव्यत खराब होने के खबर सामने आई है बताया जा रहा है कि वो मुंबई के ब्रीच कैंजी हस्पताल में वेंटलेटर पर है पिलाल लता की हालत स्थिर है लेकिन गम फीर बनी हुई है रविवार रात दो बजे सास लेने में लता जी को दिक्कत हुई थी उसके बाद उन्हें अस्पताल में ले जाया गया था तब से उनका इलाज लगतार जारी है अश्मार कुराना की बाला ने सिनमा घरों में अपना धमा का जाई रखा हुआ है फिल्म की तुफानी कमाई और धमाकिदार प्रदर्शन ने इसे खुद को 100 करोड कलब में शामिल करने की तैयारी कर ली है फिल्म समिक्षक तरण आदर्श के ट्विट के मताबिक बाला ने सुमवाट तक करीब आज करोड रुपई की कमाई की थी इस लिहाज से फिल्म ने सिर्फ चार दिनों में ही 52 करोड रुपई का कलेक्शन कर लिया अक्षकुमार, रितेश देश्मुक और बॉबी दिवल के फिल्म हाउसफुल 4 की दमदार कमाई रुखने का नाम नहीं ले रहा रोचाना ताबर तोड प्रदर्शन करते वे फिल्म जल्दी 100 करोड का आकड़ा भी पार करने वाली है धंतेरस की मौकी पर रुलीज हुई अक्षकुमार के इस फिल्म ने बॉलबुच की कई कॉमेटी फिल्मों को भी पचाड़ दिया है फिल्म के शुरुवाती आकड़ों को देखते वे ये कहा जा सकता है कि आउसफुल चार ने बीते दिन करीब 1.5 करोड रुपए की कमाई की होगी इस लिहाज से फिल्म 17 दिनों में कुल 194.5 करोड रुपए का कलेक्षन कर सकती है हाला कि इसकी आधिकारिक सोचना मिलना अभी बाकी है अक्टर श्वेता तिवारी ने अपने दूसरे पती अबनव कोहली से अलग होने पर प्रतिक्रिया दी है श्वेता ने पती को जीवन का जहरीला इंट्पेक्शन बताया है हाली में श्वेता और उनकी बेटी पलक ने अबनव के खिलाब घरेलों हिंसा का मामला दर्श करवाया था इसके अलावा उन्होंने इस दौरान श्रादी पर जारी ट्रॉलिंग पर भी बात की है खास बात यह है कि आक्ट्रस ने पहले पती राजा चौदरी से भी मानपीट के चलते तलाक ले लिया था इंग्लेंट के विकेच कीपर बले बाद जौनी वेरस्टो को ICC ने अभधर भाष्वा के इस्तमाल के कारण फटकार लगाई है ICC के जारी वयान के मताबिक बोर्ड ने विरस्टो को उसकी आचार सहिंता के नियम के लेवल एक का उलंगन करने के कारण एक नाकरात्मक अंक भी दिये है भारत की युवा निशानिबाद स्वारप चौधरी ने पुरुष 10 मीचर रियर पिस्टल में रचक पदक जीता है चौधवी एश्वियाई निशानिबाद जी चेंप्रेंशिप में भारत का अच्छा प्रदर्शन लागतार जारी है भारत के किलाडियों ने आधा दर्जन से जादा पदक इस चेंप्योंशिप में हासल कर लिया है अंगद वीर सिंग बच्वाओ और मिराज एहमद ने चौधवी एश्याई चेंप्योंशिप में पुर्शों की स्किट्स परधा में पहले और दूसरे स्थान पर रहते वे देश के लिए दो और उलम्पिक का कोट हासल किये है इन निशाने बाजों ने पदक से टोक्यों अलम्पिक 2020 के लिए भारती निशान बाजों ने अब तक का रिकॉर्ट बंदरा कोटे में हासल कर लिया भारती महिला होकी टीम ने टोक्यों बे होने वाले 2020 अलम्पिक के लिए जगा पक्की कर ली है टीम की कप्तान रानी रामपाल टीम की सुपलब्धी से काफी खुश है साती रानी ने कहा है कि उन्हें भरोसा है कि टीम टोक्यो अलम्पिक में अच्छा प्रदर्शन करेगी भारत से टीट्वेंटी गवाने के बाद बांगलादेश टीम ने अब 14 नॉम्बर से होने वाले दो टेस्ट मैचों की सिरीज के लिए अपनी कमर कसली है बांगलादेश टीम चाहेगी कि वो टीट्वेंटी सिरीज की हार का बदला टेस्ट सिरीज में जीत ले